मश्कार दोस्तों आपका स्वागत है चमतकारी तोटके में दोस्तों एक है रोग नाशक शक्तिशाली मंतर जो कर देता है असाध्य बीमारियों को ठीक दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताने जा रही हूं सरल और प्रभावी रोग नाशक मंतर इस मंतर का प्रयोग आप अपने लिए या किसी अपने के लिए भी कर सकते हैं इस मंतर के माध्यम से आप बड़े से बड़े रोग या बिमारी को ठीक कर सकते हैं अगर आप या आपके परिवार का कोई सदस्य है, किसी रोग से पीडित है तो आप श्रद्धा और विश्वास के साथ इस मंतर का प्रयोग करें और स्वयम को या किसी अन्य व्यक्ति को रोग से मुक्त करा सकते हैं इस मंतर को संजीवनी मंतर भी कहा गया है इस मंतर के माध्यम से बड़े से बड़ा रोग भी चू मंतर हो जाता है तो दोस्तों इस विडियो को पूरा देखें विधी और विस्तार से इस मंत्र को जानने के लिए ओम नमस्षिवाय जिसने जीवन में आने वाली सुख और दुख की परिस्थितियों का सामना करना सही धंग से सीख लिया उसका जीवन सार्थक हो गया ऐसे व्यक्ति जो दुख आने पर निराश नहीं होते वो दुख के समाप्थ होते ही सुख की परम अनुभूती का आनन लेते हैं विमारी भी जीवन में एक अभिशाप की रूप में आती है और घर में दुखों का पहाड आ जाता है विमार व्यक्ति स्वयम तो कष्ट सहता ही है परिवार जन भी मानसिक प्रताड़ना के साथ आर्थिक रूप से कमजोर हो जाते हैं अच्छे स्वास्त के अभाव में धनवान व्यक्ति भी खुद को असाहय महसूस करता है अगर डॉक्टरों के हर प्रयास असफल हो गए हो तो एक बार तंत्र शास्त के इस महाशक्तिशाली मंत्र का प्रयोग अवश्य करें ये मंत्र केवल एक रात में ही अपना प्रभाव दिखा देता है तंत्र के मंत्रों में बहुत शक्ती होती है कहा जाता है कि मंत्र स्वयम देवी देवताओं की शक्ती के प्रतीक होते हैं अगर किसी विशम परिस्थेती में शक्तिशाली मंत्रों का प्रयोग किया जाए तो देवता शीग्र प्रसन होकर सारे कष्टों को हर लेते हैं तंत्र शास्त्र में भिन भिन कारियों को सिद्ध करने हेतू अलग-अलग मंत्रों के बारे में बताये गया है। बीमार व्यक्ति के पास बैठ कर उनको खिलाई जाने वाली दवाई को दाहिने हाथ में लेकर केवल तीन बार अभिमंत्रित कर उस दवाई को मरीज को तुरंद खाने को दे दें। ऐसा करने पर असाध्य से असाध्य रोग भी सिर्फ रात भर में ही कम होने लगेगा और जल्दी ही पूरी तरह ठीक हो जाएगा। महाशक्तिशाली मंत्र है ओम याते रुद्र शिवा तनुह शिवा विश्व स्वाह भेश जी शिवा रुतस्य भेश जी तयानो म्रिड जीव से। इस प्रकार दवा को अभिमंत्रित करके दवा को हाथ में लेकर भगवान शिव का ध्यान करते हुए इस मंत्र का उचारण करें और हाथ में रखी दवा पर फूंक दें इस प्रकार तीन बार मंत्र का उचारण करें और तीन बार दवा पर फूंक दें इस अभिमंत्रित को बीमार व्यक्ति को तुरं खिला दे और आपको परिणाम कुछी घंटों में दिखाई देने लगेगा तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जुड़े रहिए चमतकारी तोटके के साथ अगर आपने अभी तक इस च